10.1.4 स्पेन द्वारा अमेरिकी उपनिवेशों का दोहन। हमने पढ़ा कि लैटिन अमेरिकी देशों पर शासन करने का अधिकार स्पेन में स्थित परिषद के पास रहता था। परिषद का उद्देश्य था इस भूभाग के प्राकृतिक संसाधनों का व्यवस्थित दोहन, जिससे स्पेन को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सके। अमेरिका में किसान और जमींदार व्यापारिक फ़सल जैसे गन्ना या कपास उत्पादन करते थे। जब किसान अपनी फ़सल का उत्पादन कर लेते थे तो उन्हें अपनी फ़सलों को केवल परिषद द्वारा निर्धारित स्पेनी व्यापारियों को ही सस्ते में बेचना होता था। इससे खेती से होने वाले फ़ायदे की रकम किसानों के पास जमा नहीं हो पाती थी। इसके कारण किसान खेती की उन्नति में पूंजी नहीं लगा पाते थे। फलतः इस भूभाग में कृषि का आधुनिकीकरण नहीं हो पाया। इसी तरह लैटिनी अमेरिका खदानों से निकलने वाले सोना, चांदी और धातुओं पर राजा का अधिकार माना जाता था और वह जहाज़ों के द्वारा स्पेन भेज दिया जाता था। लैटिन अमेरिका की खदानों से निकली धातु का उपयोग स्पेन में होता था। उपनिवेशों में किसी भी तरह के उद्योग धंधे का विकास नहीं होने दिया गया। कोशिश यह रहती थी कि सभी वस्तुओं की आपूर्ति स्पेन से की जाए। 10.1.5 स्पेनी उपनिवेशवाद के विरुद्ध संघर्ष। यूँ तो स्पेनी हुकूमत के खिलाफ कई संघर्ष और विद्रोह होते रहे, खासकर मूल निवासियों व अफ्रीकी दासों द्वारा, लेकिन वे असफल रहे। इस बीच उपनिवेशों के सभी तबकों के लोगों को स्पेन के शासन से परेशानी बढ़ने लगी। लैटिन अमेरिका में रहने वाले यूरोपीय मूल के लोग नए लोकतांत्रिक व राष्ट्रवादी विचारों से परिचित थे। सन 1776 की अमेरिकी क्रांति और सन सत्रह की फ्रांसीसी क्रांति से लैटिन अमेरिका के देश भी प्रभावित हुए और उन्होंने अपनी आज़ादी के लिए नई कोशिश शुरू की। हैती, लैटिन अमेरिका में सबसे पहला सफल विद्रोह फ्रांस के एक उपनिवेश हैती द्वीप में सन सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ। फ्रांसीसी क्रांति से प्रेरित होकर करीब एक लाख अफ्रीकी दासों ने विद्रोह कर दिया। एक भूतपूर्व गुलाम तोसा ले ओवरचूर ने विद्रोही सेना का सफल नेतृत्व किया। इसके बाद दास प्रथा को हमेशा के लिए समाप्त कर दिया गया और सभी दासों को मुक्ति दी गई। सन 1802 में हैती एवं फ्रांस के बीच समझौता हुआ, लेकिन नेपोलियन के अधिकारियों ने तोसा ले ओवरचूर को धोखे से गिरफ़्तार कर लिया और उसे बंदी बनाकर फ्रांस भेज दिया गया, जहाँ उसका देहांत हो गया। फिर भी लोगों ने संघर्ष जारी रखा और सन 1804 में हैती ने अपने आप को मुक्त कर लिया और एक स्वतंत्र राष्ट्र बन गया। यह विश्व इतिहास का पहला सफल दास विद्रोह था। लैटिन अमेरिका का स्वतंत्रता संघर्ष।
हैती के विद्रोह के बाद स्पेनी लैटिन अमेरिका में भी सन 1811 से विद्रोह शुरू हुआ, जिसका नेतृत्व ज़्यादातर क्रियोल समूह के लोगों ने किया। इनमें से प्रमुख थे सिमोन बोलिवार एवं जोस मार्टिन। आपको याद होगा, क्रियोल समूह लैटिन अमेरिका में सबसे कम शोषित समूह था। बहुत से क्रियोल यूरोपीय विश्वविद्यालयों से पढ़ाई करके आए हुए थे और आधुनिक लोकतांत्रिक विचारों से परिचित थे। सिमोन बोलिवार ने क्रियोल अफ्रीकी दासों एवं छोटे किसानों की एक सेना बनाई और स्पेन के खिलाफ सन 1811 में बगावत शुरू कर दी। इस सेना के साथ साथ बोलिवार ने स्पेनी शासन के खिलाफ अनवरत युद्ध किया, जिनमें कई बार उसकी हार हुई। लेकिन सन 1819 में वर्तमान कोलंबिया को उसने स्पेनी शासकों से जीत लिया। सन 1821 में वर्तमान वेनेजुएला भी मुक्त हो गया। इसके बाद वह दक्षिण में इक्वाडोर पहुँचा, जहाँ वह दूसरे लैटिन अमेरिकी नेता जोस मार्टिन की सेना के साथ हो गया। लैटिन अमेरिका के दक्षिणी हिस्से, जिसको हम वर्तमान में अर्जेंटीना कहते हैं, में विद्रोह का नेतृत्व जोस मार्टिन ने किया। उन्होंने अर्जेंटीना और चिली को स्वतंत्र करा दिया। सन 1824 में बोलिवार और मार्टिन की संयुक्त सेना ने पेरू से भी स्पेनी सेना को निकाल बाहर किया। उसी समय ब्राज़ील में भी लोगों ने पुर्तगाल से अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी। इस तरह पूरा लैटिन अमेरिका यूरोपीय शासन से स्वतंत्र हो गया। सिमोन बोलिवार पूरे दक्षिणी अमेरिका के क्रांतिकारी मुक्तिदाता के रूप में जाने जाते हैं। जहाँ जहाँ उनकी सत्ता स्थापित हुई, वहाँ दास प्रथा और बेगार प्रथा को समाप्त किया गया। अफ्रीकी दास और इंडियन दोनों उनकी क्रांति के साथ हो गए। उनका वादा था कि बड़ी जमींदारियों को तोड़कर छोटे किसानों में ज़मीन बांटी जाएगी, लेकिन यह क्रियोल जमींदारों के विरोध के चलते संभव नहीं हो पाया।